कोरोना संकट पर स्वास्थ्य मंत्रालय में हुई मंत्री समूह की बैठक, ताजा हालात की समीक्षा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के नेतृत्व में बैठक। विदेश मंत्री एस जयशंकर, गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय समेत कई मंत्री मौजूद। बैठक में लिया गया फैसला, कोरोना से जंग के लिए नौ राज्यों में दस टीमों का गठन, पांच हजार कोच में अस्सी हजार आइसोलेशन वार्ड बना रहा रेलवे, उनचास हजार वेंटिलेटर्स का दिया गया ऑर्डर। देश भर में कोरोना के कुल मामले बढ़े, पांच हजार आठ सौ से ज्यादा लोग अब तक कोरोना से पीड़ित। कोरोना से मरने वालों में भी हुआ इजाफा, एक सौ अड़सठ के पार हुई बीमारी से मरने वालों की संख्या, चार सौ सत्तर से ज्यादा लोग हुए ठीक। यूपी के पंद्रह जिलों में कोरोना के एक सौ चार हॉटस्पॉट सील किए जाने का पहला दिन, नोएडा में ड्रोन से निगरानी, कुल मरीज चार सौ दस। Bihar में भी कोरोना हॉटस्पॉट इलाकों की पहचान, सिवान, बेगूसराय, नवादा में कई इलाके सील। दिल्ली के मरकज से पहुंचे दस जमातियों की पहचान। Bihar के नवादा में तबलीगी जमात में शामिल व्यक्ति का कोविड उन्नीस टेस्ट पॉजिटिव, जमात से जुड़ा पहला मामला। मरकज कनेक्शन के खुलासे के बाद पूरे इलाके में हड़कंप, पूरे परिवार को किया गया आइसोलेट। दिल्ली के निजामुद्दीन में आज चला सैनिटाइजेशन का काम, डी एम हरलीन कौर रही मौजूद। दिल्ली के कई और हॉटस्पॉट इलाकों को किया जा रहा है सैनिटाइज। कोरोना के बढ़ते मामले के कारण दिल्ली के इक्कीस इलाके कल किए गए थे सील। मध्य प्रदेश के इंदौर में कोरोना की चपेट में आए डॉक्टर की मौत। शहर में है प्राइवेट क्लिनिक, डॉक्टर पंजवानी की मौत के साथ इंदौर में कोरोना से अब तक बीस से ज्यादा लोगों की मौत। कोरोना के मरीजों की संख्या दो सौ बारह के पार। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक का ऐलान, लॉकडाउन तीस अप्रैल तक बढ़ाने का फैसला। दूसरे राज्यों से भी उठी लॉकडाउन बढ़ाने की आवाज। पिछले सौ साल में सबसे बड़ी आर्थिक मंदी की ओर जा सकती है दुनिया, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने जताई आशंका।